ये नकल बिल्कुल आप लोग ना करें। साथियों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आभार, अभिनंदन, जोहार, केमछो, सत श्री अकाल, जोहार जोहार, जय भीम और जय शिवराय। साथियों, न जाने किस बात पे, न जाने किस बात पे इंसान को नाज है, जो आखिरी सफर का भी दूसरे का मोहताज है। बहुत सारे बिच्छू और बिच्छुओं का हुजूम हमारे पास। इस तरह आप नकल ना करें। आज इसे रिलीज भी कर देना है और इसके बारे में कुछ ज्ञान भी देना है। एक साथ इतने सारे बिच्छू को रिलीज करने के लिए हम फॉरेस्ट में आ गए हैं। साथियों, ये नकल बिल्कुल आप लोग ना करें और नहीं तो मारा जाइएगा। क्या होगा? रेड स्कॉर्पियन में लोग मरते हैं, ब्लैक स्कॉर्पियन में थोड़ा तकलीफ कम होती है, लेकिन जलन बहुत तेज का होता है। इस जलन को खत्म करने के लिए आपको क्या करना है, दस माचिस का लकड़ी ले लें। एक माचिस का डिब्बा में से दस माचिस का लकड़ी ले लें और दस तिल्ली को, जिसमें बारूद होता है, फास्फोरस होता है, उसे अच्छी तरह साफ सुथरा कागज में रख दें और थोड़ा सा हैमरिंग यानी डस्ट कर, एक बूंद पानी डालकर घोल बनाकर टैबलेट की तरह लगा दें, जलन खत्म। अचूक दवा, चूंकि हमने आजमाया है, ये दवा बहुत ही कारगर है, इसलिए घबराना नहीं है। ये दवा बहुत ही उपयोगी है। और नहीं तो साथियों, जो दाढ़ी बनाने वाला फिटकरी होता है, एक मोमबत्ती जला लें और वो फिटकरी लगा दें। कहां पर? गर्म करके जहां पर ये डंक मार दिया वहां लगाने से जलन खत्म। ध्यान से रहे, ये हमारी नकल ना करें साथियों, नहीं तो मारा जाइएगा कभी भी। खास करके जब बिच्छू डंक मारता है तो आप ओझा गुनी के घर न जाएं, सीधे न समझ में आए तो हॉस्पिटल का सहारा लें। बहुत ही अद्भुत। चलिए आज इसे हमें रिलीज कर देना है। रिलीज यानी फॉरेस्ट में छोड़ देना है। पूरे वर्ल्ड में, पृथ्वी में बिच्छू एक ही बार मम्मी बनती है। जब ये बच्चों को जन्म देती है, सारे बच्चे पीठ के ऊपर बैठे रहते हैं और भोजन के रूप में मम्मी का पीठ का मांस को खा लेते हैं। एक महीने में मम्मी डेथ, और डेथ होने के बाद वो बच्चे पर्यावरण में घूमते फिरते नजर आते हैं। हमारी तरह नकल बिल्कुल ना करें, ये एक एक्सपर्ट का काम है। चलिए आइए, कैमरा को लेके आइए इधर।
सब भाग जाएगा, सब चला जाएगा, सब भाग जाएगा धीरे धीरे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम।